मुंत्री बख्रक्नों चुन खावाई, खोगवाई, लाम्सगों एबदे मानुनों प्रधान मुंत्र के त्रुपुडवश्यर पख्रो थेके त्रुपुड़ार परुमपरा गतुर रिशा पोरिये, शादर अभुर्थाना तो बरुन करा जुन्नों मानुनियों मुंत्री स्री बिपलप कुमार देव के अनुरोध्य चानत छी त्रुपुडवश्यर पख्रो थेके मानुनियों प्रधान मुंत्र के शुवेच्च श्नारूक तुलिदार जुन्न मानुनियों मुंत्री स्री बिपलप कुमार देव के अनुरोध्य चानत छी अनुरोध्य चानत छी मानुनियों उपमुक्ष मंत्री स्री जिश्नुद्य बर्मा महतायके नमस्कार जदर खुरूंका मुंचे उपविष्टो अमादेर अतिप्रिय प्रधान मुंत्री स्री नरेंद्र भाय मोधी जी एराइज जेर महामाईनर आज्जोपाल प्रोफेसर काप्टान सिंग सोलंकी जी एराइज जेर जनप्रिय मुक्ष मंत्री स्री भीपलव कुमार देव जी मुंचे उपविष्ट मंत्री सबार सदेश्च बिन्दो और एए महती अनुस्थाने आगत सब भायबोन, मुंदुमांदव, माता अभगिनिगर आज आम्रा उच्छ शितो छारा प्रिदी भीते विकास पूरूस बोले पर जीतो स्री नरेंद्र मोधी जी आमादेर माजे उपश्थी एई से प्रधान मंत्री जीनि आमादेर देशके उन नयन शील देशेर तक्मा थेके उन नतो देशेर पर्जाईरिये जेते दिरो संकल्प पनिये छेन। एबं ता बास्तवायने जे चल्चेन जेन आम्रा अतिते कनो दिन लख्खो करीनी। सामी विवेकान अंद भारात बश्चो के जे विश्व गुरु बानानो और सप्न देखेची लेन। ता जथार्थो अर्थे स्री नरेंद्र मोदी जीर हाते बास्तवायन होच्चे। आम्रा देखेची उत्तर पुर्वा अंचलेर सते राईज्य के अनुननो तो बोले परिगनितो हतो। किन्तो आमादेर बधान मंत्री उत्तर पुर्वा अंचलेर सत्ती राईज्य ओ शिंकिम के अस्ट लक्ष्मी सा वे तुले धरेचेन। उत्तर पुर्वब अंचलर एर राज्य गुलीर दक्किन पुर्वब एबंग पुर्वब एशियार देश गुलीर साथे सान्निद्यर कारोने समक्र भारतेर अर्थनोयतिक उन्नयने ड्राइविंग फोस हिसाबे काज करार जे खमता हाचे ता सुधू मात्रो स्री नरेंद्र मोधी जी उपल अब्धी करेचें एबंग ता भास्तवायानेर प्रचेस्था चालाचें सुधू मात्रो अर्थनोयतिक उन्नयननोय तिनी जन जाती समप्रदायर ट्रिष्टी संस्क्रिती अस्तित्तो रखार उपरो जोर दिये छेल एरपोर्ट प्रांगोने महराजा बीर्बिक्रों मानिक्केल पुरु नांगो मुर्ति उन्मोचनेल मैध्धमेतिनी ती प्राबासी और जोन जाती संप्रदाएर बहुदिनेर अकांका पुरौन करेशेन आमादेर आज्यो के स्तोल और जोल पते बंग्रादेशेर मोज्जोदी भारत एवं प्रितिवीर विविश्टानेर शाते जुक्त कराल प्रयास आमादेर ब्रधान मंत्री नियेचेन तार सुपल सुदुमात्र आमादेर राज्योन उत्तरपुर्प्प भारत सहो देशेर एक्टा विशाल अंग्षेर सुपल भोग करते चलेचे मान अनियो प्रधान मंत्री आपनार प्रचेस्टाय आज त्रिपुरा शह उत्तरपुर्भान चलेर सब राज्य गुली जनकन ब्रट गेज रेलवेर सुविता भोग करते चलेचे एते सबार अनेक दिनेर सपन पुरन हचे आमी समस्त्रति पुरा बाशीर तरफ थेके आपना के अशेश कितक गोता एबां धन्न बाद जानाए एबां सागा तो जानाए शबाए का अनेक धन्न बाद जय हीन हम बाए नमस्काल विबारे इस शमाविशे बक्तब्बू राखा जोन्न शोबीनाय अमंत्रों जानाची मनुनियो मुख मंत्री त्री बीपलोब कुमार देव महदायके आजकेर एक कारिक्र में हमादर मंचो पुस्तित शर्वकालेर लोग पीरो प्रधान मंत्री अबंग ग्राम गरीब क्रिसान मध्धवित्त जाती जन जातीर लोग प्रियो निता स्री नरंदर्वाई मोधी जी मंचो पुस्तित त्रिपराइश्वरकारेर त्रिपरार मानन्य राज्यपाल महमहीम् स्री काप्तान सिंग सुलाणकी मोहदा comportrate स्री जिश्नो गपर्म मोहदा मौंत्री पुरिशेदर outside गडक नानो श्रदशोगन और बहरो मात्राव पुस्तित अमां त्रिपुरा राज्जेर भायरा बोनेरा सुधिजन मीडियार बंधुरा बंधुरा प्रथमें आमी धन्नबाद देबो मान्यो प्रधार मंत्री स्री नरंद्र भाई मोधी जी के जो उनी एबार जे 29 बाजेट पेश कुरेचेन से बाजेट ओ इतिहाशिक बाजेट एबंग शेही बाजेटे उनी 39 ते जोन्नो 21 परसेंट बाजेट बारियेचेन तार सोंग शोंगे 29 ते बार मत्रा सी एबंग स्टी रोय छे शेटा तो एश्टी दे जोन्नो 36.6 परसेंट बाजेट बारियेचेन एस्टी ते जोन्नो 17% बजेट बाड़िये छन अर्ताश शोंगे शोंगे पूरु भारत बेश्चु बैपी ये प्रथम बार कुनो प्रधान मंत्री एग जुगे क्रिशोक देर जोन्नो प्रती बचोर तीन किस्ती ते 6000 टाका तिरिपुरा ते 4 लाग परिबार माने 20 लाग मानोस ताते लाभुबान होबे अपने क्रिशोक देर जोन्नो जे स्कीम लागू करे छेन शेटा ओईत्याशिक अबंग ताते क्रिश्च तिपुरार शाधरन गुरीब क्रिशोक रा जादेर 2 हेक्टार पढ़ जोन्तो जोमीन रोहे छे माने 12 लाभुबान होबेन बंदुरा शुदू ताई नहीं है आमाते 3 राज्जेर एक छोट तो ग्रामे एक छोटा सा गाउ में ठांगा डारलंग रोसम बजाता है ये पहले देश में नहीं होता था क्योंको ट्रांस्परेंसी नहीं थी किसी का पैर भी लगता था हमारे जो कुमारगाट के आसपास छोटी सी गाउ में छोटे से घर में रहता है ये ठंगा डलंग एक वला विकती है रसम बजाता है दुनिया में उनको भी धुन के निकाला उनको पदमश्रि दिया और नौर्थिस्ट के दक्तर भूपन हाजारिका के वो उनने भारत रतनो से भुषित किया है माने नौर्थिस्ट के जो संस्कृती हमारे जो कल्चर उनको भी उनने सम्मान किया साथो साथ मैं दिल से बोल रहा हूं हम लोग नौर्थिस्ट बाशी है माने प्रजान मुंत्री मोहदय हम लोगों को दिली बहुत दूर लगता था हम लोगों को लगता आपने नौर्थिस्ट को अश्टलक्ष्मी के जो आपना आपका जो सोच उस्वी दिशा में लेके गए और आज भोगलिक दुरत्वों अगरतला से दिल्ली का उतना ही रह गया किन्तो दिल का दुरत्वों पूरे नौर्थिस्ट बासी का कम हो गया बुंधू पूरे 2018 के निर्बाचन में तिरिपुराबासी मा के आशिरवाद से और आपके द्रिलर संकल्ब से तिरिपुराबासी को मुक्त मिला है मुक्ती मिला है और तिरिपुराबासी आजीबन आप करपती आभार रहेंगे जो आपने तिरिपुरा को एक नया दिशा दिया हमने नया आजेट हमने पुरुस्तुत किया था। हम लोगों को सेबेंद पे कोमिशन देना था। स्टेट को डेवलप्पन करते हावे। आ ताज्जुन नो आपनी स्पेशाल खते प्रतों शारशार्श शुकुठी टाका, तार पर आबार शारशार्श शुकुठी टाका, पनौर शु खुटी चाका तृपुरा राजजुक द्याव होएअची। मान ये प्रधार मुंत्री महदावाय। 2017-2018 ते जे त्रिपुरा ते बाजेट प्रस्तुत करा हो तो 2017-2018 में त्रिपुरा में जो बाजेट प्रस्तुत होती है उसमें 2422 करोर त्रिपुरा के टेक्स रेविन्यू इनकम था हमारे सरकार से 11 माहिना हुआ है हमने इसमें 1790 करोर जो टेक्स रेविन्यू कमाई जो त्रिपुरा सरकार ने की है 368 करोर रोपया जादा किया है पिछले सरकार के समाई स्रेफ जादा से जादा 10% रेविन्यू इनकम का रेश्यू था हमने 10% को छोर के 25.6% कर दिखाया है और ये त्रिपुरा के लोगों के आशिरवाद से हुआ है आप लोगों ने जो टेक्स वरा उसी से हुआ है त्रिप त्रिपुरा को आगे बढ़ाया त्रिपुरा एक दिन हम लोगा जो सपना है त्रिपुरा को मडेल स्टेट बनाना है सर्वस्रेष्ट राज्य बनाने उसी दिशा में हम लोग काम कर रहे हैं और साथी साथ हमी आरक्त्य भीश्य बोलते चाहिए वो जो ADC ते आपने 6 अटनो मास भड़ुगली स्ट्यान्देंग होबे एकनुमी ते स्ट्यान्देंट होबे एबँ जोन जाती धे त्रिपुरा तो वरोमात्रा जोन जाती रहे चे तादरों जिवनमान यान होबे अमरा चुद्धान तो करें आम्रा सुची पाथी येछी सैव वी तो कैंध्रो सरकार जो दिनी देखे ता हले त्री परा जननल, जातिर आडरो ुन्ना हुआ अपनार उपुस्तिते जनन बहुत भधन्नवाद जनाई अभूंग एकहाने बरो महत्रा है दे त्रिपरार जनसादरन उपुस्तित वहेचे शवई के त्रिपरार सरकारे पखते अनेक अनेक धन्नवाद भारोत मता की नरंद्रवाई मोदी की जॉय हिन। डोनर मंत्रोक, नीती आयोक एबंग राज्यो शरकरेर जो थो आर्थिक शहाय ताए एक्षो तीन कोटी टाका बैयर राज्यर इंजिनियरिंग कॉलेज द्रुपड इंस्ट्यूट्यूट अब टेक्नोलोजीर नोतुन शार्वाध हुनिक पोरी काठा मों निर्मीत हुए छे शिक्ष प्रतिष्ठान टिते इंजिनियरिंग कोर्सेर सिविल, मेकानिकल, इलेक्ट्रिकल, कॉम्पूरिटर साइन्स एबंग इलेक्रोनिक्स और कम्यूनिकेशने मोट बारशो छात्रो छात्री लेखा पड़ार शुजो ग्रुए छे गुनो गतो काडिगोरी शिख्ष प्रुधानेर माध्धमे एई त्रिपुडाके मोरेल राज्यरुपांतर काड़ाल लोखे मानुने मोख्य मंत्री बिपलब कमार देवेर बोलिष्ठो नेत्रीते नोतोने कैम्पास निर्मान शाम्भव हुए छे जार शुभू उत्मुद्यम कुडबेन मानुनियो प्रुधान मंत्री ए छाड़ाओ 114 किलोमीटर दीर्घो आगोर्तला शाब्रुम 3407 कोटी टकार रेल प्रकोल पेर्मा धीती मोद्धे 22 किलोमीटर रेल पत निर्मीत हुए छे चाशो आशी कोटी टकाब है गोर्जी थे के बिलोनिया पूर्जन तो 23.5 किलोमीटर निर्मीत हुए तो रेल पत मानुनियो प्रुधान मंत्री मोद्धाय आज जातीर उत्देश्य उत्छवर को खुडबेन त्रीपुरा वासियो को जिस शण का लंबे समय से इंतिजार था वो समय अब आ चुका है अब मैं मानुनिय प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी से साधर अनुरोद करती हुँ कि वे अगर तला के नर्सिंगर में स्थित त्रीपुरा इंस्टुट ओफ टेक्नोलोजी के नय परिसर का उद्खाटन करे साथ ही गर्जी बिलोनिया रेल लाइन को जनहित में राष्ट्र को समर्पीत करे महराजा बीर्मिक्रम किशोर्मानिक बहादूर छेलेन त्रीपुरार शेष शाधीन राजा बला चले आधुनिक त्रीपुरार रुपकार शिक्खार बिकाष, होटेल, बैंक, चिकित्षालाय, बिमान बंदोस्थापन शहो ब्रिटिक शाषुना धीने पिछे पर राज्यो के इगे निये जेते दुरोद्रिष्टी शाम्पन न भी भिन्न जानोहित कर कर्मशोची रुपायन तार शमयकालेर उल्लेक्चोग पदुखे तार शाषुनेर मूल मंत्रो बर्तवन शमयकालेर सबका साथ, सबका विकाषे पदुखे पिर मतुई महाराजार जिवान कर्मेर उपर मनुने मुख्य मंत्री त्री बिपलप कुमार देव महादायर हिंदी और बांगलाई लेखा आधुनिक त्रिपुरार शिल्पकार महाराजा बेर बिक्रम किशोर मानिक शिर्षक बोईटीर मौलाट उनमचन करा जोन्न मानुने प्रधान मंत्री त्रोध्यो नरेंद्रमोधी महादा के शोभीनाय अनुरोध जानाच्छे अब माननिय मुख्य मंत्री श्री बिपलिप कुमार देव जी के हिंदी एवं बंगला में लेखेत आधुनिक त्रिपुरा के शिल्पकार महाराजा बेर बिक्रम किशोर मानिक शिर्षक पुस्तक का विमोचन करने के लिए आधर निय प्रधान मंत्री जी से निवैदन करती हूँ अब इस जन समारह को अपना मुल्यवान उद्वोधन प्रदान करने के लिए मैं माननिय प्रदान मंत्री श्री नरंद्र मोदी जी से विशेश आग्रह करती हूँ कि वेस समारोह को संबोधित करे भारत मता की ज़र्द भारत मता की ज़र्द त्रिपुरानी तक हक बुखुक रोग जोटो नोनो नोनो हम जा कमों ताई खलुम मा याकारू माराजा बीर बिक्रम किशोर मानिक्य देव बर्मानी और हस्ते हो अंग ताई वैसा पायू बेलायू तौन्थोक्का त्रिपुरा के राजपाल प्रफसर कप्तान सी सोलंकी त्रिपुरा के मुख्यमंत्री स्रिमान विप्लव कुमार देव पुप मुख्यमंत्री सी जिश्णुदेव वर्मा राजप सरकार के अन्य मंत्री गण और यहां भारी संख्या में पदारे हुए मुझे आशिरवात देने के लिए आये हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों मां त्रिपुरा सुंद्री की धर्ती पर आप सभी के बीच आने का एक बार फिर सौभागे मिला है यहां पर दस्कों बाद जो आपने परिवर्तन किया है उसका संतोष आपके चहरे पर मैं देख सकता हूँ अज़ी पूरे रास्ते बर जब लोग थे तो मैं देख रहा था कि ग्यारा महिने पहले आपको जो मुक्ति मिली है उस मुक्ति का आनंद आपके चहरे पर नजर आ रहा था बीते ग्यारा महिनों में आपने लोग तंत्रों और विकास को सही माइने में अनुभव किया है त्रिपुरा के विकास को त्रिपुरा के विश्वास को नए रास्ते पर ले जाने के लिए मैं यहां के लोग पुरिय मुख्यमंत्री और उपुमुख्यमंत्री दोनों को और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूँ सात्यों यहां आने से पहले मुझे एरपुर्ट केंपस में महराजा बीर बिक्रम किशोर मानिक के बाधूर जी का उनकी प्रतिमी का अनावरन करने का आउसर मिला जिन्होंने त्रिपुरा के लिए सपने देखे हैं जिन्होंने उन सपनों को पुरा करने के लिए प्रयास किया ऐसे महापुरुष की प्रतिमा का एरपूर्ट पर लगना यहां आने वाले हर विक्ति को सकारात्पक्ता से भरने वाला है दीर विक्रम जी की प्रतिमा त्रिपुरा के हर जन को विकास के विजन के लिए प्रेडित करने वाली है साथ्यों त्रिपुरा के विकास के लिए केंद्र सरकार ने कोई कमी नहीं छोड़ी बीते साड़े चार वर्से त्रिपुरा के लिए परियाप्त फंड जारी किरिया गया लेकिन पहले की सरकार के रवये के चलते यहां काम नहीं हो पाया था लेकिन वर्तबान सरकार अब त्रिपुरा के विकास को गती देने में जुटी है मुझे बताया गया है कि राज्य के इतिहाद में पहली बार न्यूनतम समर्थर मुल्य पर MSP के आधार पर MSP के आधार पर पहली बार त्रिपुरा राज्य में किसानों से धान खरीदा है महरानों दिल्ली में बढ़ने बड़े भाशन जाड़ने वाले नेता जब यहां उनकी पार्टी की सरकार थी MSP पर किसानों का धान खरीदने काफी काम जिनों ने नहीं किया देश को ऐसे लोगों को पहचानना पड़ेगा उनको बेनकाम करना पड़ेगा इसके अलावा सात्वे वित्तायों की सिफारिशों को लागू कर लाखों कर्मचारियों का ध्यान भी रखा गया है यह काम जो मद्दूरों के नाम पर राजनीती करते हैं कामगारों के नाम पर राजनीती करते हैं दुनिया भर को मद्दूरों के हके भाशर देते हैं। उन्होंने त्रिपुरा में इतने साल सासन किया लेकिन पे कमिशन के रिपोर्ट की कभी परवा नहीं कियी। एक प्रकार से त्रिपुरा को पहले की सरकार ने अलग थलक करके रखा था, वो अब सही मायने में हमारा त्रिपुरा देश की मुख्य धारा में चुड रहा है। साथियों, त्रिपुरा के सामान ने मानवी के हित को विस्तार देते हुए, अभी-अभी मैंने सैकडो करोड के प्रोजेक्स का उद्गाटन किया है। अगर तरह सर्बरूम रेल्वे लाइन का गरजी बेलोनिया सेक्शन हो या त्रिपुरा इंस्टिटूट अब टेक्नोलोजी का नया केंपस, यह यहां के युवाओं को नए अवसरों से जोडने वाले हैं। साथ्योत चुनाव के समय जब मैं यहां आया था, तो मैंने विकास के हीरा मॉडल की बात की थी, ह-I-R-A, लोग चुनाव में बोलते हैं, बात में भूल जाते हैं, मैं सामने से याद करा रहा हूँ, ह-I-R-A, मैंने हीरा की वकालत की थी, इसका मतलब था, हाइवे, आइवे, रेलवे, एरवे, ह-I-R-A, अगरतला से सबरूम तक का रेस्टल हाइवे प्रोजेक्ट हो, रेल लाइन हो, हम सफर एक्सप्रेस हो, अगरतला देवधर एक्सप्रेस हो, अगरतला के एरपोर्ट में बन रहा दुसरा टर्मिनल हो, यह सा प्रोजेक्ट त्रिपुरा के उसी हीरा मोडेल की जांकी है इन प्रोजेक्ट से त्रिपुरा में रोजगार के नए अवसर पैदा होने वाले हैं यहां उद्योगों की संभावनाय बनने वाली हैं साथियों जिस त्रिपुरा को लैंड लोग राज्य बताकर विकास का हक छीना गया उस त्रिपुरा को हम साउथ इस्ट एश्या का नया गेटवे बना रहे हैं बंगला देश सरकार के सयोग थे चिटगाव और आशुगन पोड के रास्ते त्रिपुरा को बॉटर कनेक्टिविटी का फाइदा मिलने वाला है फैनी नदी पर पूल पर भी तेजी से काम चल रहा है जब यह पूल पूरा हो जाएगा गोमती नदी को गहरा करने का काम पूरा हो जाएगा तब तिरी पूरा सिर्फ नौर्थ इसका नहीं साउथ एस एशिया का कॉमर्सियल हब बनने के रास्ते पर चल पड़ेगा अब आप मुझे बताईए एक गोमती नदी नरेंद्र मोधी के प्रदान मंत्री बनने के बाद आई क्या पहले ठीक नहीं थी पहले थी ना विपलव जी मुख्य मंत्री बने उसके पहले भी गोमती तो थी ना आपको दिखती थी पहले वाली सरकार को नहीं दिखती हमने उस गोमती को गहरा करके उसी में जहाद चलाने का फैसला किया है भाविवर बेहनों बीतोए महिनों के दवरान यहां की सरकार ने टेक्लोलोजी के माध्यम से आपके जीवन को आसान बनाने का लगातार प्रयास किया है गरीबों का राशन हो जमीन का मामला हो या फूर दूसरी सेवाएं बाकी देश की तरह इंटरनेट से जनता को सुविधाएं देने का काम तेज गती से चल रहा है इस डिजीटल अभियान से बिचोलियों पर बराबर की लगाम लग गई है और मुझे पताया गया कि हमारे त्रिपुरा में 62,000 से ज़्यादा ऐसे लोगों को सरकारी योजनाओं का लाब मिल रहा था जो लोग थे ही नहीं सिरफ कागेज पर ही पैदा हुए कागेज पर ही बड़े हुए और कागेज पर ही रूपिय लेते गए ये फरजी लोग आपका पैसा लूटकर किसकी तीजोरी भर रहे थे ये आप भली भाती जानते हैं साथियों इस तरह बीते साड़े चार बर्षों से देश भर में ऐसे फर्जी बाड़ा करने वाले आठ करोड फर्जी लाभार्थियों को सिस्टम से हमने बहार कर दिया है ये वो लोग थे जो दूसरे गरीब का राशन खा जाते थे पैंशन खा जाते थे स्कॉलर्शिप हडब जाते थे ये पूरी व्यवस्ता किस ने बनाई आप मुझे बताईए कि बिचोलियों और दलॉलों की ये पूरी व्यवस्ता किस ने तयार की जड़ा जोर से बताईए कौन लोग है जिम्मेवाग किस ने बरवादी की साथियों दिल्ली में जिनकी 55 सालों तक सरकार थी और यहां जिनकी दो दशक तक सरकार रही कि असल में इनी दोनों साथियों की जुगलबंदी ने ये पाप किया था ये कमाल किया गुंडों और प्रस्टाचारियों बिचोलियों की महा मिलावट के इन साथियों का एक कमाल था जिस ने त्रिपुरा और देश के गरीब मद्यमवर के हक पर डाका डाला साथियों महा मिलावट ये महा मिलावट के साथी दलालों बिचोलियों के सबसे बड़े समरक्षक रहे यब फिर से दिल्ली में एक बार सपना देख रहे हैं कि दिल्ली में हो सके उतना जल्दी एक मजबूर सरकार बन जाए मजबूर मजबूत सरकार से उनको ज़्यादा परेशानी हो रही है आप मुझे पताएए देश को मजबूत सरकार चाहिए के नहीं चाहिए इतना बड़ा देश मजबूत सरकार मिना चल सकता है मजबूत सरकार के मिना फैसले हो सकते हैं मजबूत सरकार के मिना देश आगे बढ़ सकता है मजबूत सरकार के मिना नवजवानों का बविश्य बन सकता है उन्हें तो मजबूर सरकार चाहिए क्योंकि मजबूर सरकार होगी तो उनके घर भरने में सुविदा रहेगी उनके वंश वारिस की सेवा करने की सुविदा रहेगी तिकडम बाजी करने के लिए मुईदान खुला मिल जाएगा आप मुझे बताईए भाईयों बेनो देश को मजबूत सरकार मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए सभिपी लिशन चल रहा है। कि यहीं काम चल रहा है अवसРबादीता के हद सभिए कि अग मुझे बताईए हैं महा मिलावट वाले दिल्ली में हाथ पकड़ पकड़ करके फोटू निकालते हैं, कलकत्य में जाकर करके हाथ पकड़ पकड़ करके फोटू निकालते हैं, ये त्रिपूरा में एक दूसरे का चेहरा देखने के लिए तैयार है क्या? है क्या? किरल में है क्या? बंगाल में है क् अब लेकिन देश को ब्रमित करने के लिए हात में हात मिला करके महा मिलावट का व्यान चला रहे हैं और करना क्या जम भी मिलो मोधी को गाली दो इनको लगता है कि जनता इनकी तरह ही अपने विवेक पर परदा डाले हुए है उसको ये महा मिलावड का कहल समझ नहीं आता है असल मैं यह भी भी पुराने वाले दौर में जी रहे हैं कि इनके जूट को कोई पकड़ नहीं पाएगा जिस तरह विदान सभा के चुनाओं में आपने इनको सच्चाई दिखाई उसी तरह अब لوग सभाचुनाओं में देश की जनता बताएगी कि लोगों से जूट बोलने का मतलब क्या होता है बाई और बैनो इन से अगर गोई पूछे कि बताओ भाई किसान के लिए आपकी क्या योजना है क्या एजंडा है जैसा ही आप पुछोगे कि किसान के लिए क्या करोगे तो उन्होंने जवाब देना चाहिए जवाब देना चाहिए नहीं देना चाहिए लेकिन वो क्या करते हैं आप याद रखना आप उनको किसान का पुछोगे वो मोदी को इतनी गाली देंगे अगर आएम इनसे पूछोगे कि मजदूर के लिए स्रमिक के लिए क्या करोगे उन्होंने जबाब देना चाहिए जबाब नहीं देंगे वो मोदी को उससे जरब बड़ी गाली देंगे इनसे पूछो कि युवाओं के बहतर भविश के लिए क्या करोगे तो जबाब देने के बजाएं वो मोदी को उससे भी बड़ी गाली देंगे जितने सवाल उतनी गाली बड़ी होती जाती है हर सवाल का जवाब उनके पास एक ही है मोदी को गाली दो, मोदी को बड़ी गाली दो, मोदी को जोर से गाली दो मोदी को जितनी हो सके उतनी गाली दो यही इनका काम है बाई ये बेहनों असल में महा मिलावट के ये साथी जान चुके हैं कि देश के युवा, देश के गरीब, देश के किशान वो अपनी आकांग छाएं मोदी पर भरोसा करके देख रहा है आशा और विश्वास के साथ देख रहा है मोदी जो काम करता है उससे ही विश्वास जगता है उसी से उम्मिद्य अधिक होती है और ये सारे मोदी विरोधियों को भी भली भाती पता है चाहती हो, बीते साड़े चार बरसों में जो काम सरकार ने किये उसको और विस्तार देते हुए इस वर्ष के बजेट में सबका साथ सबका विकास के रास्ते को और मजबूत किया गया है किसान हो, नौजवान हो, मद्दुर हो या मद्दंबर हर किसी के लिए बजेट में ऐसी विवस्ता की गई है जैसी पहले सोची तक नहीं गई थी भाई और बैनों, इस बजेट में हमने ऐसे लोगों की चिंता की है जिनके बारे में पहली की सरकारों के समय सिर्फ नारे लगाए गए, सिर्फ बोट बटोरे गए अब आप ही बताईए, जो घरों में काम करते हैं जो सडकों या घरों के निर्माण से जुड़े हैं जो रिक्षा चलाते हैं, रेडी या ठेला चलाते हैं ऐसे असंगठी छेतरों के करोडों मद्दूर बहन भाईयों के लिए अन ओर्गनाइज लेबर के लिए पहले की सरकारों ने क्या किया ये कॉम्मिनिस्ट पार्टी वाले तो मद्दूरों के मसिया अपने आपको बताते हैं लेकिन उनको अन ओर्गनाइज लेबर के लिए कुछ भी करने की सुजी नहीं है दिल्ली सरकार के पार्टनर थे यहां इतने लंबी सरकार चलाई लेकिन कभी उनको अन ओर्गनाइज लेबर की याद नहीं है क्या किसी ने इस वर्ग के लिए आद तक कोई बड़ी योजना बनाई साथियों पहले की सरकारें ये काम इसलिए नहीं कर पाई क्योंकि उनकी नियत साप नहीं थी चाय वाले की सरकार ने सही नियत के साथ एक बड़ी योजना बनाई है इस योजना का नाम है प्रदान मंत्री स्रमयोगी मांदन योजना इसके तहट असंगधित कर्मचारियों की तरह अन्य कर्मचारियों की तरह असंगधित कामदार समीकों को भी मद्दुरों को भी साट वर्स की आयू के बाद तीन हजार रुपिय की एक नियमित पैंसन मिलेगी जिन बहन भाईयों की मासिक कमाई 15,000 रुपिय से कम है वो आउसतन सो रुपिय का छोटा सा मासिक अंसदान दे कर इस योजना से जुड सकते हैं इस में भी जितना अंसदान स्रमिक का रहेगा उतना ही केंदर सरकार उनके पैंशन खाते में डालेगी हर महिना डालेगी साथियों इसी तरह किसानों पशुपालक और मचुवारों के लिए भी अनेक प्रबंद किये गए हैं किसानों के लिए इतिहास के सबसे बड़ी योजना बनाई गई हैं पी एम किसान योजना इसके तहट त्रिपुरा सही देश भर के करीब बारा करोड किसान परिवारों को हर साल छे हजार रुपिये सीधे बैंक खाते में केंदर सरकार जमा करेगी और ये दो दो हजार की तीन किस्तों में जमा होंगे और मेरा प्रयात रहेगा कि जितनी जल्दी संभव हो उतनी जल्दी पहली किस किसानों के खाते में पहुँच जाए इसका लाप उन किसानों को मिलेगा जिनके पास पांच एकर या उससे कम जमीन है इसी तरह पशूपालकों के लिए भी अब किसानों की तरह क्रेडिट कार्ड की सुविदा दी जा रही है ताकि वो अपनी जरुरतों के लिए बैंकों से सस्ता रन ले सके और सहुकार के चंगूल में फसने से बच सके है मच्वारों के लिए अलग से डिपार्टमेंट बनाने का फैसला लिया गया है इससे मच्वारों से जुड़ी समस्याओं का जल से जल निप्टारा हो सकेगा साथ्यों ये सभी कारिकम उन योजनाओं की भी ताकत देंगे जो बीते साड़े चार वर्स से चल रहे हैं जैसे आयुश्मान भारत योजना की तहट त्रिपुरा के गरीब परिवारों को पांच लाख रुपिय तक का मुफ्त इलाज मिलना सुनिश्शित हुआ है उज्वला योजना के तहट गरीब को मुफ्त में रसोई गैस का कनेक्शन मिल रहा है जिसके पास गर नहीं है उसको प्रदान मंत्री आवाज जोजना के तहट पक्का गर और स्वच्छ भारत मिशन के तहट सवचाले दिया जा रहा है गरीबों को एक रुपिय महिने और नब्बे पैसे प्रति दिन के प्रीमियम पर दो दो लाख रुपिय तक के दुरगटना और जीवन मिमा की सुविदा भी उपलबदा कराई गई है मुझे बताया गया है कि त्रिपुरा में 11 महिने के बीतर ही 2 लाख से अधिक गैस के कनेक्शन इतना छोटा सा त्रिपुरा राज 11 महिने में 2 लाख से अधिक गैस के कनेक्शन 20 हजार से जादा घर बना करके गरीबों को दिये है सवा लाख से जादा सौचाले बनाए गए यह तमाम योजनाए आज गरीबों के जीवन सतर को उपर उठाने में काम आ रही है साथियों त्रिपुरा के पहचान जन जातियों से भी है इस साल के केंद्रिय बजेट में जन जातियों के लिए बजेट में बहुत बड़ी वृद्धी की गई है साथ में गुमंतु नॉमेडिक ट्राइप इस समुदाई की पहचान के लिए पहली बार आयोग बनाने का फैसला भी लिया गया है बाई और बहनों हमारी केंद्र सरकार ने आटोनोमस काउंसिल को ससक्त करने की लंबी समय से चल रही मांग को पूरा करने की तरब भी कदम बढ़ाया है कानून में बढ़लाव करके हमने सिर्फ काउंसिल को आत्मंदिर भर बनाना चाहते हैं बलकि काउंसिल के अधिकारों में भी बढ़ोद्री करना चाहते हैं मुझे उमीद है कि कानून में बढ़लाव के बाद हर इलाखे का संतुलित विकास होगा और तेजी से विकास होगा साथियों विकास की पंचधरा यानि बच्चों की पढ़ाई युवा को कमाई बुजुर्गों को दवाई किसान को सिंचाई और जन जन की सुनवाई इसी रास्ते को हम निरंतर मजबूत कर रहे हैं त्रिपुरा इंस्टिटूर अप्लेक्नलोजी त्रिपुरा के विवाऊं को पढ़ाई और कमाई से जोडने के हमारे अभियान का एक बहुत महत्वण हिस्सा है हम इंस्टिटूर से यहां के विवाऊं को शिक्षा के बहतर अवसर मिलेंगे और उनके उजवल भविश्की निम ससकता होगी त्रिपुरा की सिख्षा विवस्ता को मजबूती देने के लिए राज की सरकार निरंतर काने एक कदम उठा रही है पहले की सरकार ने जो अविवस्ताइं फैला रखी थी उनको दूर किया जा रहा है साथियों मुझे बताया गया है कि युवाओं को कमाई के समान अवसर देने के लिए राज सरकार ने एक गलब परंपरा को यहां की ववस्ता से हटा दिया है पहले सरकारी नोकरियों में एक पार्टी के आउनका डर से जुड़ा लोगों को ही लिया जाता था इस परंपरा को अब पूरी तरह खतम कर दिया गया है अब त्रिपुरा के हरिवा को मेरिट के आधार पर चैन करने की एक पार्डर से व्यवस्ता तैयार की जा रही है मुझे यह देखकर संतोष होता है कि अब यहां हिंसा का डराने धमताने का दोर चला गया है और त्रिपुरा सांती से विकास की नई उचाई को छुने के लिए निकल पड़ा है मुझे इस बात की भी खुशी है कि त्रिपुरा वासी अब आराम से माता त्रिपुरेश्वरी का अशिरिवार ले सकता है हवन कर सकता है पूजा, हवन, दिवाली, होली सभी त्योभारों को पूरी आजादी के साथ सभी त्रिपुरावसी मना सकते हैं भाई और बैनों, ग्यारा महिने पहले आपने जो नए त्रिपुरा के लिए अपना बोट दिया था उसको और शक्ती देने के लिए, अम नए भारत के लिए नया जैनादेश भी आपको देना है अगर तला और दिलनी में विकास का ये डबल इंजन चलता रहे, इस्ते लिए आपको जूटे रहना है आपके विश्वात से ही विकास के नए रास्ते खुलेंगे केंद्र सरकार, त्रिपुरार विकास, त्रिपुरार विकास ए समर्पितो, त्रिपुरार राज के भारत बोर्षेर, अन्योतोमो स्थान बनाबो मैं फिर एक बार, आपका असिर्वात के लिए इतनी विशाल संग्या मा आने के लिए रिवेश से आपका बहुत-बहुत धन्यवात करता हूँ, मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत बहुत-बहुत धन्यवात पुल्यवान शनों में समय निकाल कर त्रिपुरा का दोरा करने के लिए मैं माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधीजी का पूरे राजी की जन्तकी ओर से हार दीक आभार प्रकट करती हू.